हेलो फ्रेंड्स दिस इज वर्शा हेर लेट्स आप सेशन टोड़े पेरिमीटर एंड एरिया एक्सरसाइज 11.2 इसका तो हाइट निकालना है इसका तो हाइट निकालने के लिए फॉर्मूला होता है एरिया ओफ ट्राइंगल इक्वल टू वन अपान टू इन्टू बेस इन्टू हाइट यह हो गया जब एरिया निकालना हो लेकिन हाइट निकालना हो तो उसके लिए एक फॉर्मूला होता है हाइट आफ ट्राइंगल इक्वल टू तो हाइट निकालना है तो एरिया इधर हो जाएगा एरिया इन्टू यह टू डिवाइड में है तो मल्टिप्लाइ में हो जाएगा और बेस मल्टिप्लाइ में है तो यह नीचे आ जाएगा डिवाइड में हो जाएगा बेस तो यह हो गया हाइट का फॉर्मूला अब बेस का फॉर्मूला बेस आफ ट्राइंगल इक्वाज टू एरिया इंटू टू अपन हाइट तो इस फॉर्मूले के अनुसार अब हाइट निकालेंगे तो नाव हाइट अफ ट्राइंगल इक्वाज टू एरिया इंटू अपन बेस तो अरिया यहा दिया हुआ है 87 इंटू टू बेस है 15 सेंटिमीटर तो 15 तो यहां देखेंगे कि डिवाइड हो रहा है थिरी से डिवाइड हो रहा है तो हो गया 58 अपन 5 अब इसको डिवाइड कर देते हैं 5 से 5 बंजा 5 फिर 5 बंजा 5 अब 3 है तो यहां पॉइंट लिखेंगे तो यहां 0 5 6 जा 30 तो हो गया 11.6 सेंटिमीटर यह हो गया हाइट नाव क्वेस्टन नमर फूर का सेकेंड पार्ट हाइट यहां दिया हुए है 31.4 mm एरिया ओफ ट्रायंगल 1256 mm स्कूर बेस इसका निकालना है तो बेस ओफ ट्रायंगल इक्वास टू फर्मूला होता है एरिया इन्टो टू अपॉन हाइट तो एरिया है 1256 इन्टो टू अपॉन हाइट तो यह पॉइंट हाटाएंगे यहां 10 तो यह देखिए फोर्ज डिवाइड हो रहा है फोर्ज से इसको डिवाइड कर दिये तो 24 जा 80 तो यह हो गया 80 mm यह हो गया बेस नाव क्वेस्टिन नमबर फोर का थर्ड पार्ट तो बेस दिया हुआ है 22 cm हाइट मिसिंग है और एरिया आफ ट्राइंगल दिया हुआ है 170.5 cm2 तो हाइट इसका निकालेंगे हीट अफ ट्राइंगल दिया हुआ है एरिया इंट टू अपन बेस तो अरिया दिया हुआ है 170.5 इंट टू बेस 22 cm तो यह पॉइंट अटाएंगे यहाँ 1 0 2 से डिवाइड हो रहा है 11 अब यह 11 से डिवाइड हो जाएगा 11 1 जा 11 6 11 5 जा 55 5 11 5 जा 55 तो होगे यह 155 अपन 10 तो इसको एक जीरो है तो यहाँ एक अंग के बाद पॉइंट बिठाएंगे 15.5 cm तो यह हो गया हाइट तो यह था मेरा क्वेस्टन नंबर 4 तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में थांक्स पॉर वाचिंग झाल हो यह थाइब कर दो कर दो यह थांक्श जाए बढ़े नेक्स पाने कर दो यह होगे भी झाल होगे पाल को यह होगे अज़ खी फ्रेस्टन